Hello everyone, welcome to my YouTube channel और मैं हूं आपकी दोस्त सुनीता। तो दोस्तों, केमिकल वाले बहुत सारे प्रोडक्ट्स तो आपने यूज़ किए होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं बिना केमिकल के किस तरह से आप घर पे एक फेस क्रीम जो कि बहुत ही अच्छी होती है फेस के लिए और साथ ही साथ एक बॉडी लोशन बना सकते हैं जो कि आपके चेहरे को बहुत ज़्यादा लाइट करेगा, ग्लोइंग करेगा और दाग धब्बों को दूर करेगा। सभी स्किन टाइप वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। बनाना बहुत ज़्यादा इजी है, रिजल्ट आपको बहुत ही बेहतरीन मिलेगा। तो चलिए जल्दी से आज के वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल पाए। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने जो है गुलाब के फूल लिए हैं जो कि पिंक कलर के हैं। अगर आपके पास रेड कलर के हैं ना, वो लोगे तो क्रीम का कलर और भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन आएगा। तो जो रोज़ फ्लावर्स होते हैं ना, वो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। इसको लगाने के बाद ना, इस बॉडी लोशन को लगाने के बाद आपको डियो की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये हमारी स्किन के पीएच बैलेंस को ठीक करता है, जिससे हमारे चेहरे के ऊपर दाग धब्बे ख़त्म होते हैं, चेहरे का रंग बहुत ज़्यादा साफ होता है। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है इस फूल का और अच्छी तरह से धो लिया था। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है कच्चा दूध। तो दोस्तों, अगर आपके पास कच्चा दूध नहीं है तो आप जो है बॉयल मिल्क को ठंडा करके भी यूज़ कर सकते हैं। जो दूध होता है उसमें लैक्टिक एसिड होता है जो कि चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। यहाँ पे मैंने बीट रूट पाउडर लिया है। अगर आपके पास नहीं है आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि जो मेरे फूल है उसका कलर पिंक कलर का है। अगर आपके पास रेड रोज़ है तो आपको जो है बीट रूट पाउडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर दोस्तों, अगर आपके पास बीट रूट पाउडर है तो ज़रूर ऐड कीजिए, क्योंकि ये भी आपके चेहरे को बहुत ज़्यादा अच्छा कर देता है। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, फूल डाले हैं, दूध डाला है और थोड़ा सा बीट रूट का पाउडर ऐड किया है। तीनों ही चीज़ों को मैंने ब्लेंडर में चलाकर मिक्स कर लिया है। ये देखिए, हमारा बहुत ही अच्छा एक पेस्ट सा बनकर तैयार हो गया है, लिक्विड सा। तो इसको मैंने छान लिया था। सबसे पहले हम क्रीम बनाएंगे। तो दोस्तों, ये क्रीम इतनी अच्छी है कि इसको 10 साल के बच्चों के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा नेचुरल है, रंग को बहुत ज़्यादा साफ करेगी। तो 4 चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है रोज़ जो हमने बनाकर रखा था लिक्विड के। इसमें मैंने 1 टीस्पून ऐड किया है एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल का। तो दोस्तों, ये एक ऐसा ऑयल है जो कि सभी स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं, चाहे आपकी एक्ने हो, ऑयली हो, ड्राई स्किन हो, तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल नहीं है, आप आलमंड ऑयल भी थोड़ा सा इसमें ऐड कर सकते हैं। तो 2 टेबलस्पून इसमें मैंने ऐड किया है एलोवेरा जेल के और तीनों ही चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं आपकी बहुत ही एक अच्छी बेहतरीन क्रीम बन जाएगी। इसको आप मॉर्निंग में, नाइट में जब चाहे यूज़ कर सकते हैं। रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा, ज़रूर बनाइएगा और उसके बाद अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब हम बनाते हैं बॉडी लोशन जो कि आपकी बॉडी को भी बहुत ज़्यादा अच्छा कर देगा। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने जो लिक्विड बचा था वो ले लिया है और इसमें मैंने वन टीस्पून फिर से ऐड किया है एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल का, जो कि हमारी बॉडी को बहुत अच्छा सा मॉइस्चर का काम देगा और स्किन का जो सन टैन हो जाती है ना उसको होने नहीं देगा। अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ one tablespoon aloe vera gel का। तीनों ही चीज़ें जिस तरह से हमने क्रीम में डाली है वैसे ही है। वहाँ पे हमने जो है एलोवेरा जेल जो है दो टेबल स्पून ऐड किए थे, इसमें हमने सिर्फ हाफ टेबल स्पून ही ऐड किया है। क्यों ऐड किया है तो दोस्तों देखिए ये हमारा बहुत ही अच्छा एक लोशन बन गया है एक लिक्विड फॉर्म में। तो इसको अगर आपके पास स्प्रे बॉटल है ना उसमें भर लीजिए। नहाने के बाद स्प्रे पूरी बॉडी के ऊपर लगाइएगा, बहुत ही जल्दी आपकी बॉडी में अब्जॉर्ब हो जाएगा पूरा लोशन और बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी, आपको डियो की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोनों ही चीज़ों को इस तरह से बनाइएगा।